हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज का जो हमारा Pre-Mix रहेगा, हम डिस्कस करेंगे साइंस एंड टेक में पांच questions related to biotechnology. Important part है आपके एग्जाम का, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो शुरुआत करते हैं आज के Pre-Mix के पहले क्वेश्चन के साथ। तो पहले क्वेश्चन में बात हो रही है थ्री डी बायो प्रिंटिंग के बारे में। आपने जरूर सुना होगा इस टर्म के बारे में। तो उसी रिलेटेड आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताना है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं। पहली स्टेटमेंट में क्या कह रहे हैं, एक फॉर्म है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग की जो कि सेल्स और जो आपके बाकी बायो कंपैटिबल मटेरियल्स हैं जैसे कि बायो इंक हो गया, उसको यूज करते हैं। ठीक है जी। सेकंड में कह रहे हैं आपका प्रिंट कर सकता है living structure layer by layer ताकि आपके रेप्लिकेट कर सके नेचुरल लिविंग सिस्टम्स को। थर्ड में कह रहे हैं आपका यूज किया जा सकता है to incorporate the printing of scaffolds जो कि रीजनरेट कर सकते हैं जॉइंट्स और लिगामेंट्स। तो ये आपको तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली यहां पर आपकी तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स जो इंफॉर्मेशन यहां दी गई है, तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स में बिल्कुल करेक्ट है और उसी के तहत डी ऑप्शन आपकी यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। डिस्कस कर लेते हैं क्या है ये आपकी थ्री डी बायो प्रिंटिंग। तो बेसिकली ये अब आपकी अप्लाई की जाती है टू रीजनरेटिव मेडिसिन, ताकि जहां पर भी नीड ऑफ टिश्यूज या ऑर्गन्स की नीड हो ट्रांसप्लांटेशन के लिए, वहां पर हम इसे यूज कर सकें। काफी कॉम्प्लेक्सिटीज हैं, क्या चॉइस ऑफ मटेरियल्स रहेगी, किस तरीके से सेल टाइप्स वहां पर चूज किए जाएंगे, ग्रोथ किस तरीके से होगी, डिफरेंशिएशन फैक्टर्स काफी रहते हैं, टेक्निकल चैलेंजेस रहते हैं related to sensitiveness of living cells and construction of tissues. तो ये चैलेंजेस अब कोशिश की जा रही है डे बाय डे बेसिस पे जो रिसर्च हो रही है कि इन चैलेंजेस को मिनिमाइज किया जा सके। ठीक है जी। तो बेसिकली जैसे कि आपकी थ्री डी प्रिंटिंग रहती है वैसे ही इसे यूज किया जाता है। क्या प्रोसीजर रहता है यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे आपका बायोमटेरियल हो गया, सेल्स हो गए, बायोमोलिक्यूल्स हो गया, इन सभी को यूज किया जाता है, इन सभी को इन सीटू यहाँ पर तैयार किया जाता है, थ्री डी बायो प्रिंटेड किया जाता है, तब जाके उन्हें इस तरीके के आपकी जो इंपॉर्टेंट फंक्शंस रहते हैं ट्रांसप्लांटेशन या फिर रीजनरेशन के, वहां पर इन्हें यूज किया जाता है। ठीक है जी। एप्लीकेशंस के बारे में जैसे कि आपको पता लग ही गया है कि अगर आपके कहीं पे भी generation and transplantation of several tissues हो, including multilayered skin, bone, vascular grafts, तो वहां पर बेसिकली आपका ये यूज किया जाता है। इंपॉर्टेंट है आपको इस पूरे टॉपिक के बारे में पता होना। और इससे रिलेटेड हम एक टू मिनट सीरीज जो आपकी चलती है, फ्यू मिनट सीरीज बेसिकली जो चल रही है, उसमें भी हम डेफिनेटली ये वाला टॉपिक आपका डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है जी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Pneumococcal conjugate vaccine in India. अब उससे रिलेटेड अब आपको कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं कि क्या इंपॉर्टेंस है इसकी। ठीक है जी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2020 का ही। तो यहां पर अब आपको चार कोड्स, तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं। पहली स्टेटमेंट में कह रहे हैं ये जो वैक्सीन है इफेक्टिव है against the pneumonia as well as meningitis and sepsis. Second में कह रहे हैं जो डिपेंडेंस है ऑन एंटीबायोटिक्स जो कि आपकी इफेक्टिव नहीं रहती है against the drug resistant bacteria, वो रिड्यूस की जा सकती है। और थर्ड में कह रहे हैं किसी प्रकार के साइड इफेक्ट्स या फिर एलर्जिक रिएक्शंस नहीं है इन पर्टिकुलर वैक्सीन के। तो तीन स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को।
तो बेसिकली यहाँ पर आपकी फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट ही करेक्ट है कि कुछ कुछ साइड इफेक्ट्स तो जरूर पाए गए हैं। क्या है डिस्कस कर लेते हैं, बट उससे पहले क्या है आपकी न्यूमोकॉकल कॉन्जुगेट वैक्सीन कि बेसिकली जो आपका न्यूमोकॉकस, जो ये आपका एक हम कह सकते हैं एक डिजीज जो आपकी आ, फैली जाती है, जो कॉज होती है इस पर्टिकुलर बैक्टीरियम की वजह से, आपको नाम यहाँ पर दे दिया गया है। प्रोनाउंसिएशन आप एक बार ऑनलाइन चेक कर लीजिएगा, ठीक है जी। तो बेसिकली ये जो आपका आपकी वैक्सीन रहती है कंटेन करती है purified capsular polysaccharide of pneumococcal serotypes conjugated to a carrier protein, जो कि क्या करेगा, जो हमारा बॉडी का एंटीबॉडी रिस्पॉन्स रहेगा उसे ये इंप्रूव करेगा यहाँ पर, ठीक है जी। तो बेसिकली इसमें जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी है तो वो भी यहाँ पर यही कहते हैं कि आपके जो कॉन्जुगेट वैक्सीन्स हैं उनका यूज किया जाना चाहिए, उससे रिकमेंड करते हैं रूटीन इम्यूनाइजेशन जो कि बच्चों को दी जाती है, ठीक है जी। और साइड इफेक्ट्स के बारे में ही बात कर लें तो सबसे ज़्यादा कॉमन आपके किस तरीके के साइड इफेक्ट्स पाए जाते हैं कि डिक्रीज्ड एपेटाइट, कुछ हद तक फीवर आ जाता है, इरिटेशन हो जाती है, स्किन रिएक्शन कुछ हो जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाता है किस तरीके का, ठीक है जी। वहाँ पर आपकी स्लीपीनेस आ जाती है, पुअर क्वालिटी स्लीप, तो ये सब बेसिक बेसिक से आपके यहाँ पर साइड इफेक्ट्स इसके मेंशन किए गए हैं। तो ये आपकी बेसिक इंफॉर्मेशन इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। <clears throat> बात हो रही है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में। दी गई हैं आपको दो स्टेटमेंट्स, बताना है इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट्स आपकी यहाँ पर करेक्ट हैं, ठीक है जी। तो पहली स्टेटमेंट में कह रहे हैं जो आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है वो अलाउ करता है genes to be transferred across different species of plants और एनिमल्स। और सेकंड में कह रहे हैं जो आपका इंसुलिन ड्रग है वो प्रोड्यूस किया जाता है यूजिंग आरडीएनए टेक्नोलॉजी। तो अब दो स्टेटमेंट्स आपको यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है जी। बताइए इन दोनों में से कौन कौन सी यहाँ पर स्टेटमेंट्स करेक्ट आएंगी। सॉरी आपका वर्ड यहाँ पर स्किप हो गया था। तो चार कोड्स प्रोवाइड किए गए हैं, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को भी। तो बेसिकली यहां पर आपकी दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स आरडीएनए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बिल्कुल करेक्ट हैं। डिस्कस कर लेते हैं क्या है ये आपकी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। तो बेसिकली जो आपके रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल्स क्या है, एक डीएनए मॉलिक्यूल है जो कि आपके लेबोरेटरी में तैयार किया गया है, लैब में तैयार किया गया है मेथड्स ऑफ जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के थ्रू, जिसे हम मॉलिक्यूलर क्लोनिंग भी कहते हैं, ठीक है जी। अब इसके चलते आपके जो जेनेटिक मटेरियल रहते हैं मल्टीपल सोर्सेज से एक साथ लाए जाते हैं, जिसके चलते आपके सीक्वेंस वहां पर क्रिएट किए जाते हैं that would not otherwise be found in the genome. तो बेसिकली लैब में ही तैयार किया जाता है। और ये जो आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए है, it is a general name for a piece of DNA that has been created by combine combining at least two fragments of two different sources, कि अलग अलग सोर्सेज को यहाँ पर यूज, जैसे कि यहाँ पर आपको एक बेसिक सा चार्ट बताया गया है, ई कोलाई जो आपका ह्यूमन सेल है वहां से आपको किस तरीके से डीएनए कट किया जाएगा, फिर उसे मिक्स किया जाएगा, बेस पेयरिंग के थ्रू ज्वाइन किया जाएगा, ठीक है जी। तो पूरी प्रोसेस आपको यहाँ पर तैयार दे दी गई है।
एप्लीकेशंस के बारे में बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो एप्लीकेशन है, जो ये टेक्नोलॉजी आपकी यूज की जाती है to detect the presence of HIV in a person. Gene therapy भी आपकी यूज करती है आरडीएनए टेक्नोलॉजी को, ठीक है जी। उसके अलावा आपका जो क्लिनिकल डायग्नोसिस है एलिसा, वो यूज करता है आरडीएनए टेक्नोलॉजी को। तो काफ़ी वाइड स्प्रेड एप्लीकेशंस हैं, एग्रीकल्चर में भी काफ़ी ज़्यादा हैं, जैसे कि आप देखते होंगे जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स आपकी तैयार की जाती हैं, बीटी कॉटन हो गया, तो इन सभी चीज़ों में आपकी ये आरडीएनए टेक्नोलॉजी ही यूज़ की जाती है, ठीक है जी। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप आपने करेक्टली मार्क किया हो। तो फोर्थ क्वेश्चन में यहाँ पर बात हो रही है एमआरएनए वैक्सीन से रिलेटेड, ठीक है जी। दी गई है यहाँ पर आपको तीन स्टेटमेंट्स बताना है, इनमें से कौन कौन सी यहाँ पर करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए जा चुके हैं। पहली स्टेटमेंट में कह रहे हैं जो आपकी एमआरएनए वैक्सीन है यूज की जाती है टू गाइड द सेल्स, जिसके चलते वायरल प्रोटीन बना सकते हैं जो कि इम्यून सिस्टम को इनिशिएट करेंगे। सेकंड में कह रहे हैं आपकी less safer than the live attenuated vaccine. Third में कह रहे हैं जो आपकी एमआरएनए वैक्सीन है ऑर्गेनिक नेचर की है और इन्हें होस्ट की जरूरत पड़ती है ग्रोथ के लिए। तो तीन स्टेटमेंट्स आपको यहाँ पर दी गई हैं, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपकी पहली स्टेटमेंट ही करेक्ट है, सेकंड और थर्ड इनकरेक्ट है। किस तरीके से इनकरेक्ट है देख लेते हैं कि पहली बात जो यहाँ पर रखी गई है एमआरएनए वैक्सीन के बारे में, सेफ्टी के बारे में जो बात हो रही थी, तो ये आपकी ज़्यादा सेफ कंसिडर की जाती है क्योंकि नॉन इन्फेक्शियस नेचर की रहती हैं, ठीक है जी। उसके अलावा हाईली एफिकेशियस नेचर यहाँ पर इनका रहता है because of their inherent capability of being translatable into the protein structure, जो कि आपका सेल साइटोप्लाज्म के अंदर रहता है। फुली सिंथेटिक है तो किसी प्रकार की होस्ट की जरूरत नहीं पड़ती इसे ग्रोथ के लिए, ठीक है जी। तो क्या है आपकी एमआरएनए वैक्सीन की, यहाँ पर ये जो आपका मैसेंजर आरएनए ये प्रोवाइड करता है एक मेथड कि सेल्स को कि वो अपने खुद की प्रोटीन्स वहां पर तैयार कर सकते हैं। जैसे कि अब सार्स कोव टू जो आपकी वैक्सीन रहेंगी उसमें इंस्ट्रक्शंस रहती हैं कि to make one portion of the virus जो कि आपका स्पाइक प्रोटीन रहता है that is harmless by itself, कि बेसिकली जो इम्यून सिस्टम रहेगा जब उस प्रोटीन को देखेगा, उस स्पाइक प्रोटीन को वहां पर वहां पर जज करने की कोशिश करेगा, तो एकदम से जो उसका इम्यून सिस्टम वहां पर रिस्पॉन्स देगा उस पर्टिकुलर प्रोटीन के अगेंस्ट, ठीक है जी। तो जब भी अगर कोई भी व्यक्ति अगर इन्फेक्ट होता है सार्स कोव टू से, तो वहां पर जो इम्यून सिस्टम रहेगा उसे एकदम से रिकॉग्निशन हो जाएगी कि ऑलरेडी मैंने इस तरीके का स्पाइक प्रोटीन देखा है, तो वहीं से ही वो जो उनका इम्यून रिस्पॉन्स रहेगा उस पर्टिकुलर वायरस को फाइट करने के लिए वो इंड्यूस या फिर इनिशिएट हो जाएगा। तो ये सिंपल सी एक्सप्लेनेशन है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड। तो आई होप आपने करेक्टली मार्क किया हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आज का लास्ट और फाइनल क्वेश्चन। बात हो रही है नैनोमाइसेल्स के बारे में, ठीक है जी। आई होप यहाँ प्रोनाउंसिएशन करेक्ट हो। दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताना है इनमें से कौन कौन सी यहाँ पर करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं। पहली स्टेटमेंट कह रहे हैं कि आपके एम्फीफिलिक मॉलिक्यूल्स रहते हैं, these are the amphiphilic molecules that are used to deliver the drugs to specific cells और ऑर्गन्स। सेकंड में कह रहे हैं जो आपके नैनोमाइसेल्स हैं, it consist of exterior hydrophilic polar heads and an interior hydrophobic fatty acyl chain. तो अब ये अब आपको दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को भी।
तो बेसिकली यहां पर आपकी दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। क्या है ये एम्फीफिलिक मॉलिक्यूल्स कि बेसिकली इसके दोनों तरीके के कैरेक्टर्स रहेंगे, हाइड्रोफिलिक भी और हाइड्रोफोबिक भी, जो कि आपको सेकंड स्टेटमेंट में यहां पर बता दिया गया है। तो इसी आपकी क्वालिटी की वजह से ये बहुत इफेक्टिव रहती है अगर किसी पर्टिकुलर सेल या फिर ऑर्गन के लिए वहां पर आपको किसी भी प्रकार का वहां पर डोज देना हो। ठीक है जी। तो बेसिकली जो आपके नैनोमिसेल्स हैं, आप typically spherical but can sometimes take other shapes, जैसे आपको सिलेंडर या एलिप्सॉइड्स हो गए। ठीक है जी। स्मॉल साइज है and shape of nanomicelle is only possible due to the molecular geometry of the particle. ठीक है जी। क्या साइज यहाँ पर रखा गया है वो आपको बता दिया गया है, इतने नैनोमीटर इन डायमीटर में रहता है। उसके अलावा अब इसमें जो हमने बात की एक्सटीरियर हाइड्रोफिलिक पोलर हेड्स और interior hydrophobic fatty acyl chain, अब ये जो आपका हाइड्रोफोबिक शेल रहेगा, इस ये क्या करेगा, it makes micelle water soluble, जो कि अलाउ करेगा for intravenous delivery, while the hydrophobic core carriers आपका क्या करेगा, जो कोई भी ड्रग रहेगा उसे वो एज अ पेलोड का वहां पर काम करेगा उस थेरेपी के लिए। तो ये जो डुअल प्रॉपर्टी है ये काफी इफेक्टिव रहती है, इसी प्रॉपर्टी की वजह से they are perfect molecule to deliver the drugs आपके स्पेसिफिक लोकेशंस के लिए। ठीक है जी। तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड। इस तरीके की जितनी भी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजीज हैं जो कि अभी आपके Current Affairs में भी रह रही हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इनको पढ़ने के लिए क्या है कि Current Affairs फॉलो कीजिए, रेगुलरली फॉलो कीजिए। डीएनडी इनिशिएटिव है, वहाँ पर डिस्कस किए जाते हैं कुछ एक ऐसे तरीके के आपके टॉपिक्स कई बार एडिटोरियल में भी आ जाते हैं। ठीक है जी। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि रेगुलरली फॉलो करना है ताकि ऐसे टॉपिक्स आपके वहाँ पर स्किप ना हो, और वहीं से ही क्या उनकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग अगर आप समझने की कोशिश कर सकें तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो थोड़ा बहुत अपने आप भी आप थोड़ा गूगल करके देखें अगर आपको किसी टॉपिक के बारे में समझ नहीं आ रहा, या आप हमें भी सजेस्ट कर सकते हैं, हम उसका फ्यू मिनट सीरीज पर टॉपिक डिस्कस भी कर सकते हैं। ठीक है जी। तो ये थे हमारे आज के पांच क्वेश्चंस। आई होप आप में से सभी ने ही अच्छे से परफॉर्म किया हो। जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए, और इसी तरीके से रेगुलरली इस इनिशिएटिव को फॉलो करते रहिए जहां पर हम दिन के पांच क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, थीम बाय थीम डिस्कस करते हैं, ताकि आपकी सब्जेक्ट की कवरेज भी हो सके, ऐसा कोई टॉपिक ना रहे जिससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन ना डिस्कस किया हो, ताकि आपको क्वेश्चन जब भी एग्जाम में आए तो आप ईजिली वहां पर एटलीस्ट एक अच्छा अटेम्प्ट तो जरूर दे सकें। तो रही बात अगले आपके सेशन की, तो ज्योग्राफी का सेशन रहेगा जिसमें हम इंडियन एग्रीकल्चर से रिलेटेड आपके पांच क्वेश्चन वहां पर डिस्कस करेंगे। थोड़ा प्रिपेयर करके आइएगा। So that will be all, all the very best and have a good night.